Hello guys, आज हम without beltовать का cutting करेंगे इसके लिए हमारी सलवार की length ready जो हमें चाहिए वो है 36 और इसका आज़ जो है 13 और जो इसका पोंचा है वो हमें 16 चाहिए इसके लिए हम जो आज़े हैं वो हम 16 इंचीज रखेंगे बागी जो हमारा सलाई में स्लाई दप जाएगा और इसकी उपर की साइड हम 39 इंची का निशान लगाएंगे और इसकी उपर ड्रो करेंगे क्योंकि जो डाउट बैल्ट्स लगा रहे हैं तो जो जो उन्धाइ इंच का उपर फोल्डिंग आ जाएगा अब हम कुंदे के लिए धाई इंचीद लेंगे क्योंकि हमें जो जरवार का पोंचा है वो साड़े छे इंचीद चाहिए दूसरी साइड भी हम धाई इंचीद का ही निशान लगाएंगे अब इन निशानों को हम इला लेंगे अगर आपको जे मेरी वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक करें सब्सक्राइब करना ना भूलें अब इसकी दूसरी साइड जहां हमने 39 इंचीद पे चोड़ा था उसके उपर आसन रखेंगे 16 इंचीद पे निशान लगाएंगे अब जो दूसरी साइड भी है जहां पर हमने 39 इंचीद लेना है उन दोनों को 39 वाले को और इधर दूसरी साइड 16 इंचीद आसन को ऐसे सीधर ड्रो करके मिला लेंगे ऐसे पहले मेजर्मेंट करने से हमें इसका आइडिया भी हो जाता है कि यह पूरा-पूरा कपड़े में कटिंग हो जाएगी अब हम इसकी कटिंग करेंगे कटिंग भी हमें इस तरीके सही करेंगे जहां पर कुंता था दूसरी और भी जम धायंच छोड़ा था इसकी तरफ भी हमने ऐसे ही डायंच के जहांपने माग करा था इसके कोडिंग कटिंग कर देंगे किस किस कर यह कटिंग आती है कमेंट में जरूर बताना अब हमकर इसके दूसरी कपड़े की ओपर यह सहसे ही कटिंग कर देंगे जर्व जी हमारे जो फोल्ड वाला साय्ड था इसको भी हम बीच में से इसको भी हाँ सेंटर में से क्टिंग कर देंगे है अब हुआ हाट है है हुआ अब यह मारी चार कंदे रेडि हो गए है अब हम पलों की कटिंग करेंगे इसके जो चार कुम्दे हैं इनको हम इसके ऊपर अड़ेस्ट करेंगे जिस्ट करने के बाद थोड़ी सी इसको थोड़ी सी शेप देंगे वाखी के एक्जक्त ऐसी कटिंग वे अजयी और स्टिचिंग प्यासी हो जाएगी श्चिच होने के बाद जो हमारो पर दाइज का कि मैंसे भी जो पल्ले थे वो हमने जो हमरा सूड था तो उसमें से ही हमारे जो पल्ले वो निकल आए तो यह हमने लिए हैं 12 इंचिस के और लेंथ इसकी उतनी रखी है जितनी हमने कुंदें रखे थे 39 इंचिस कर दो